हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं संजीव तोमर एक बार फिर आपके लिए वॉल्यूम यानी जो आयतन है इसकी एक क्लास लेकर आया हूँ। आज की क्लास जो है बहुत ही ज़्यादा रोमांचित और मज़ेदार होने वाली है। इसके मज़ेदार होने की वजह यह है कि दोस्तों ये बेसिक क्लास है। बेसिक क्लास जैसे कि आप जानते हैं, बेसिक क्लास की बात ये होती है कि आप हर बात बहुत आसानी से सीख सकते हैं और एक नहीं दोस्तों अल्टरनेटिव मेथड, बहुत सारे अल्टरनेटिव मेथड अप्लाई करे जाते हैं जिनसे आपको सिखाया जाता है। तो इसलिए ये क्लास बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आप फर्स्ट टाइम इस क्लास को देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अच्छे से इस क्लास को देखना शुरू करिए। अगर और ज़्यादा अच्छा सीखना है, वैसे तो आज हम चैप्टर जो है स्टार्ट आपका बेलन जो है दोस्तों यानी सिलेंडर वो शुरू करने जा रहे हैं, आसानी से आप समझ सकते हैं। अगर स्टार्टिंग से ही बिल्कुल देखना चाहते हो तो दोस्तों आप इसकी प्लीज़ जो बेसिक क्लास फर्स्ट वाली थी, मैं आपको थोड़ा सा और बता दूं अपने इस चैनल के बारे में। हमने जो क्लास का इस बार फॉर्मेट बनाया है, सॉरी, तो जो क्लास का फॉर्मेट है वो कुछ इस तरह से है दोस्तों डिवाइड। एक तो बनाई है हमने बेसिक क्लास, ठीक है ना, और एक किया है लेक्चर के अकॉर्डिंग स्टार्ट। तो जो बेसिक क्लास है, ठीक है ना, ये दूसरी है, लेक्चर अभी स्टार्ट नहीं हुआ। तो जाहिर सी बात है, ये एक बात याद रखना दोस्तों, जो बेसिक है आपको बेसिक इतने प्यार से सिखाया जाएगा कि कोई ना भी समझ सकता हो तब भी समझ सकता है, कोई अनजान बच्चा भी अगर देख रहा हो तब भी इन्हें सीख सकता है। जब फर्स्ट टाइम भी अगर है सीखना चाह रहा है तो तब भी सीख सकता है। बट दोस्तों याद रखना हमेशा, क्या याद रखना है आपको, याद ये रखना है कि लेकिन लेक्चर के अंदर ऐसा नहीं होगा दोस्तों। लेक्चर होगी like as a problem day, तो जो भी बच्चों के प्रॉब्लम हो तो उन प्रॉब्लम के लिए हम यहाँ पर क्वेश्चन करेंगे। तो ठीक है ना, मेरे ख्याल से आप बात समझ चुके होंगे। चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की अपनी इस क्लास की, आज के विचार के साथ। तो विचार क्या है आज का विचार, अपने संघर्ष को अपना जुनून बना लो जब तक वो तुम्हारी कहानी ना लिख दे। यहाँ पे टोटल मोरल ये है, ये जुनून तब तक बना रहना चाहिए जब तक आप कामयाब ना हो। ये है टोटल मोरल, समझे ना आप दोस्तों। कब तक बना रहना चाहिए? जब तक आप कामयाब हो जाने चाहिए तब तक। अदरवाइज अगर आप कामयाब नहीं होते हैं तो तब तलक आपको सुकून से नहीं बैठना है, जो हमारा कोटेशन है लास्ट में आप सुनेंगे, ठीक है, जिस जो हम अपने अब सभी दोस्तों के लिए कहते हैं कि तैयारी तब तक नहीं छोड़नी है आपको। कब तक दोस्तों? जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना हो। ये मेरे आपसे क्या है रिक्वेस्ट है, प्लीज़ दोस्तों, अगर आप अब तैयारी करोगे और बीच में छोड़ दोगे तो उसके बाद छः महीने इतना ही समय और लगाना पड़ेगा आपको। तो दोस्तों जी फिर उसके बाद दोबारा रीस्टार्ट करना होगा, तो जाहिर सी बात है रीस्टार्ट करने की बजाय आप अभी से छः महीने अच्छे से और, यानी जब तक ज्वाइनिंग ना हो तभी तक अच्छे से लगे रहो। खैर मेरी बात से आप संतुष्ट होंगे। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की अपनी इस क्लास की। तो एक बेसिकली चार्ट दिया गया है, इस चार्ट में कुछ डिपार्टमेंट लिखे हुए हैं। उन डिपार्टमेंट के अंदर ये जो चैप्टर है आपका कौन सा, इस चैप्टर का नाम है वॉल्यूम। तो वॉल्यूम इन सभी डिपार्टमेंट के अंदर मिलता है, ठीक है ना। तो इसमें तकरीबन अगर देख लिया जाए, कल हमने तीन टाइप किए, एक पहला घनाभ के आधारित, घन पर आधारित और घन घनाभ दोनों पर आधारित। आज बेलन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। चलिए फिर शुरुआत करते हैं। तो यह बेलन से आधारित, सबसे पहली तो बात यह है कि बेलन के ही बारे में आपको सीखना होगा, बेलन होता क्या है, ठीक है ना। चलिए बेलन के बारे में स्टार्टिंग में सीखते हैं। तो बेलन होता कुछ ऐसा है दोस्तों, क्या होता है, एक शेप है इस तरह की, ठीक है ना। ये एक शेप होती है इस तरह से, लाइक एज कोई पेड़ है जिसका पेड़ का गट्ठा कटा हुआ, ठीक है ना। तो अगर आप कहना ही चाहते हो, देखना चाहते हो, तो कोई पेड़ है उसका गट्ठा कटा हुआ, कहने का मतलब ये होगा, फिलहाल की जो बात है जो आप पढ़ोगे तो यहाँ पे जितनी ये होगा उसका डायमीटर और ये भी डायमीटर, इन दोनों को हाफ कर दोगे, एक लाइन जो खींचा जाएगी इसके बीच से जो भी लाइन खींची जाएगी, ठीक है ना। ये तो डायमीटर है, ये डायमीटर है, और अगर आप इस लाइन को खींच दोगे तो ये क्या होगा, ठीक है ना, ये क्या रहेगा, ये रहेगा रेडियस। रेडियस क्या रहेगी, आर।
तो ये भी आर है, तो ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, नहीं है। तो ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, और ये रहेगी हाइट, ठीक है ना। तो ये अगर देख लिया जाए तो ये इस तरह से वर्त जैसे दिखाई हुए हैं, तो ऐसे वर्त नहीं दिखते। उस, इस बेसिकली इस तरीके से कोई भी जो सिलेंडर बनेगा आपका, ठीक है ना, इस शेप में होगा, यानी दो वर्त होंगे बट दिखाई कम देंगे, तो इस तरीके से, है ना। जैसे एक पेड़ है, पेड़ का गट्ठा काट लिया जाता है, वो उस वाली शेप। अब यहाँ पर ये हाइट है और ये था रेडियस, तो जाहिर सी बात है दो वर्त है। तो यहाँ पर कुछ फॉर्मूले हैं जो आपको याद रखने हैं। सबसे पहला तो फॉर्मूला है बेलन का आयतन, यानी इसे सिलेंडर बोलते हो आप, ठीक है ना। तो अगर सबसे पहला तो है आयतन, बेलन का आयतन होगा क्या, तो बेलन के आयतन का फॉर्मूला होगा, पहले तो बात वर्त है, वर्त का क्षेत्रफल क्या है, ये सर्कल, तो इसके बाद क्या है, हाइट बढ़ी है बस ऊंचाई, तो यहाँ यहाँ से फॉर्मूला बना सकते हो पाई आर स्क्वायर एच. तो बेलन के आयतन का जो फॉर्मूला होगा वॉल्यूम का क्या होगा, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना होगा। अच्छा एक बात और है दोस्तों, इसे अभी नोट करते चलो, मेरा मानना है, ठीक है ना। तो नोट करते रहोगे तो जल्दी जल्दी ये तैयार होता रहेगा। इसके बाद बढ़ते हैं, एक होता है दोस्तों वक्र पृष्ठ। यहाँ पे क्या होता है एक वर्ड वक्र पृष्ठ। अब वक्र पृष्ठ क्या होता है, इसे बोलते हो सरफेस एरिया, ठीक है ना, ऐसे ऐसे डिनोटेड करते हो, सरफेस एरिया जब बोला जाता है। तो वक्र पृष्ठ होगा तकरीबन, बस बात कहने की यह है कि एक पेपर से सपोज करो कि आप इसे ढक दो या फिर पेंट कर दिया आपने, कौन सी साइड छोड़कर जहाँ से गोल वाला हिस्सा है, मतलब कि जो वर्त वाला हिस्सा है, इस वाले हिस्से पे पेंट आपने नहीं किया, ठीक है ना, और अदरवाइज जो बीच वाला हिस्सा है इस सारे हिस्से पे आपने पेंट किया, ठीक है, यहाँ पेंट नहीं किया। तो इसका मतलब हुआ क्या, इसका मतलब हुआ कि इसमें यहाँ पर परिधि बनाई, चक्कर ही तो काट दिया आपने इसके, तो चक्कर काट दिया तो जाहिर सी बात ये परिधि बनी। परिधि कितनी होगी, यहाँ पर रहेगा फॉर्मूला परिधि गुना और क्या बड़ा है ऊंचाई, और परिधि होती कितनी है टू पाई आर, और ऊंचाई होता है एच। तो समझ आई ना मेरी बात, परिधि का फॉर्मूला यहाँ पर रहेगा टू पाई आर एच, तो सॉरी वक्र पृष्ठ का एस ए का फॉर्मूला यहाँ पर ये रहा आपका, ये, ये ध्यान रखना, अच्छे से नोट कर लेना दोस्तों। अब इसके बाद एक होता है दोस्तों T S A. T S A मतलब टोटल सरफेस एरिया, क्या होता है टी एस ए, इसे बोलते हो संपूर्ण पृष्ठ, क्या बोलते हो आप, संपूर्ण पृष्ठ या वक्र पृष्ठ, ठीक है ना, ये क्या बोल सकते हो वक्र पृष्ठ।
अब संपूर्ण पृष्ठ या वक्र पृष्ठ होगा क्या? अब इसका मतलब है यहाँ पे वर्त भी नहीं छोड़ने आपको, ठीक है ना। तो ये तो हमने लिया ही था और दो वर्त भी हैं आपके पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर अगर ले लिया जाए टू पाई आर तो एच प्लस आर आपका फॉर्मूला रहेगा। इसे बोल दोगे आप टी एस से, क्या बोल दोगे आप इसे? टी एस से, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये फॉर्मूला रहेगा। क्या ख्याल है आपका, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? ठीक है, फिर बढ़ते हैं। तो अब यहाँ से ध्यान रखना, चलिए बढ़ते हैं थोड़ा सा। आर बराबर कितना हुआ? आर बराबर है तीन पॉइंट पाँच मीटर और एच बराबर कितना है? चालीस मीटर। एच बराबर है चालीस मीटर। तो ठीक है, वॉल्यूम की अगर बात कीजिए तो वॉल्यूम बराबर क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। पाई तो एज it is, पाई की वैल्यू क्या रखोगे आप? तो पाई की वैल्यू रख दीजिए बाईस बटे सात और आर को कितना लिख दोगे? ये है तीन पॉइंट पाँच गुना तीन पॉइंट पाँच और गुना चालीस ऑलरेडी है ही आपका। इससे से डिवाइड कर दो जीरो पॉइंट पाँच और पाँच से पॉइंट कैंसिल हो जाएगी, है ना। तो ये बना पॉइंट कैंसिल होने का मतलब एक सौ दस, तो इनकी मल्टीप्लाई कर दीजिए बस, ठीक है। इनकी मल्टीप्लाई जैसे ही करोगे वो ये वन फाइव फोर जीरो ये मिल जाएगा आपको, ठीक है ना। याद रखना घन सेंटीमीटर है ये। तो ये क्या मिला आपको? ये मिला आपको यहाँ पे वॉल्यूम, ठीक है ना। तो चलिए आयतन मिला ये। यहाँ पे अट्ठाईस मीटर लंबे और चौबीस मीटर चौड़े कागज को उसकी लंबाई में मोड़कर एक बेलन बनाया जाता है। जैसा कहा गया वैसा करना होगा। लंबाई को मोड़कर बनाया गया ना, तो लंबाई कितनी है? अट्ठासी। तो जाहिर सी बात ये परिधि का काम करेगी। क्या करेगी? परिधि, क्योंकि अगर एक चक्कर जब भी बनता हो उस चक्कर का मतलब ही परिधि होता है। तो बेलन की परिधि लिखो या वर्त की परिधि, ठीक है, बेलन की परिधि। तो यहाँ परिधि के लिए सही वर्ड तो है two pi R H, formula लिख दीजिए, वो हो गया अठासी, ठीक है। अगर ये है यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एच आपको ऑलरेडी, अच्छा आर मिल सकती है हमें यहाँ से अगर निकालना चाहते हो तो हमें चाहिए क्या? आयतन भी निकालना और संपूर्ण पृष्ठ। अच्छा वैसे तो अगर हल करना होगा ये, अदरवाइज ना हल करो तो वक्र पृष्ठ तो वैसे निकल जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए निकाल देते हैं। दो गुना बाईस बटे सात और गुना कितना रहा? आर बराबर अठासी, यहाँ से रहा कितना? दो, आर बराबर कितना हो गया?
चौदह, ठीक है ना, आर बराबर रहा ये चौदह। तो यहाँ तक बताइए, ठीक है ना, आर फोर्टीन मिला आपको, आर फोर्टीन मिला तो एच ऑलरेडी आपके पास है ही ट्वेंटी फोर, ठीक है ना, आर मिला आपको फोर्टीन, ये लीजिए, तो एच है आपके पास ट्वेंटी फोर। तो वॉल्यूम चाहिए, वॉल्यूम यानी आयतन, आयतन बराबर क्या फॉर्मूला होता है, पाई आर स्क्वायर एच, यानी बाईस बटे सात। वैसे फॉर्मूले लिखते चलो दोस्तों, इसका बेनिफिट ये होगा आपको जल्दी से याद हो जाएंगे ये फॉर्मूले। चौदह गुने चौदह, ठीक है, ट्वेंटी फोर, यहाँ पर मिला दो। ये सब इसकी मल्टीप्लाई जैसे ही करोगे तो आपको मिल क्या जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा चार सात आठ चार, ठीक है दोस्तों, ये ठीक है बिल्कुल, ठीक है ना। अब यहाँ के बाद अगर ये मिला तो एक निकालना है संपूर्ण प्रश्न। अब टी एस से निकालना होगा। अब टी एस ए का फॉर्मूला क्या होता है, टी एस ए होता है टू पाई आर और ब्रैकेट में होगा एच प्लस आर. अब यहाँ पर वैल्यू रख लीजिए, दो बाईस बटे सात गुना चौदह, ठीक है, और ये हो गया चौबीस और चौदह कितने हुए, थर्टी एट गुना काट के दो। तो अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करने के बाद आपको वैल्यू लिख लेनी है और ये वैल्यू कितनी मिल जाएगी, तीन तीन चार चार। तो एक बार देख लेना है ना, मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है तो, पर फिर भी आप देख लेना, इनकी मल्टीप्लाई कर लेना। तो इस तरह से आपको ये सोल्व करना था, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या कहा गया, दो त्रिज्याओं के दो गिलासों की त्रिज्या दी गई और ऊंचाई दी गई, तो अनुपात चाहिए वॉल्यूम का, है ना, आयतन का। तो वी वन बटे वी टू, पहले का आयतन क्या होगा, पाई आर वन का square H one, pi R two का स्क्वायर और एच टू, इससे ये कैंसिल, यहाँ पर आर अपॉन टू इसका स्क्वायर, ये कितना हो गया एच वन बटे एच टू। अब वैल्यू आप पुट कर सकते हो, एक बटा तीन का स्क्वायर, यहाँ पे कितना रहा एक बटा तीन, यहाँ एक बटा नौ गुना हो गया एक बटा तीन, तो एक बटा कितना हुआ सत्ताईस, ठीक है ना। तो एक सात का रेशो चाहिए हमें, कितना, एक सात का रेशो। यहाँ तक बताइए अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना। चलिए इस तरह से रेशो निकालना था आपको। तो दो बेलन यहाँ पे देखिए, दो बेलनों के आयतन समान है, उनकी ऊंचाई दी गई, तो त्रिज्या व्यासों का अनुपात, व्यास हो या त्रिज्या हो सेम ही रहती है। आयतन, तो पहले का आयतन, वैसे बेलन का आयतन क्या होता है तो पता ही होगा आपको, ये होता है पाई आर वन एच वन, तो ठीक है, pi R square two H two, pi से पाई कैंसिल।
तो व्यास तो चाहिए ऑलरेडी, ये हो गया आर वन बटे are to, ठीक है, एच टू बटे एच वन, तो यहाँ पे कितना हो गया तीन बटा दो, स्क्वायर हटाओगे तो रूट बन जाएगा, ठीक है ना, रूट तीन बटे कितना रहा रूट दो। अगर व्यास का बनाना चाहते हो तो दो से यहाँ मल्टीप्लाई कर दिए, पर दो से मल्टीप्लाई करना कोई फ़ायदा नहीं होगा, ये कट जाएगा आपका, तो जाहिर सी बात यही ठीक है। अदरवाइज और भी बन सकता है अगर आप चाहो तो। इसका क्या करना होगा, बस यानी वही मल्टीप्लाई कर दी होगी, रेशनल मेथड करना होगा। यहाँ पर क्या करना, दो लंबवर्ती बेलनों के आयतन समान है। क्या कहा गया, लंबवर्ती बेलनों के आयतन समान है, ऊंचाई दी गई है, व्यासों का अनुपात ज्ञात कीजिए। एज it is ही है, जैसा ये था ऐसा ही वो है, कर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें तो। चलिए, तो उसी की तरह चाहो तो आप लगा सकते हो। यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर हो गया V one equal to V two, मतलब दोनों के आयतन, इसकी वैल्यू थी पाई आर वन का square H one, pi R two का स्क्वायर और एच टू। यहाँ पर पाई से पाई कैंसिल, आर वन का स्क्वायर are to का स्क्वायर और यहाँ पर हुआ एच टू बटे एच वन, स्क्वायर हटाओगे रूट बन जाएगा रूट टू अपॉन ये, ये इसका आंसर रहा आपका, ठीक है ना। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर बच्चे करते क्या है गलती, मेन वजह क्या है इसके होने की, कि यहाँ पर एच चेंज हो जाता है। वरना बच्चे क्या सोचते हैं, जैसे आर वन are to रखा बट अपॉन में R one upon R two, तो यहाँ पर बच्चे भी H one upon H two करते रहते हैं यूज, पर वो गलत है, समझे ना आप मेरी बात, ठीक है। तो यहाँ पर एक कुएं का व्यास आठ मीटर, गहराई सात मीटर है। कुएं से निकाली गई मिट्टी को कुएं के चारों ओर तीन मीटर चौड़ा तटबंध बनाया गया, उसके चारों ओर फैलाई गई, ठीक है ना। तो वैसे तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, तो अगर ऐसी बात है तो जाहिर सी बात है, ठीक है। चलिए करते हैं। तो हमें सबसे पहली बात तो जो मिट्टी निकाली गई कुएं की, वो कुएं के आयतन के बराबर हो, क्योंकि कुएं के अंदर से निकाल ली ना वो आपने, तो जाहिर सी बात है फिर तो दो हिस्से बने। दो हिस्से किस तरह से, अब समझना होगा आपको। देखो, अगर ये एक बेलन है, ये है बेलन, तो जाहिर सी बात है अब इसके बाहर ये कुआँ था जो मिट्टी निकाली यहाँ साइड में डाल दिया आपने, ये ये ठीक है, इस तरह से ये तटबंध बनाया गया। तो अब आपको बताना है इसकी ऊंचाई कितनी हुई, हाइट निकाल लेते हैं, तो जाहिर सी बात है, चलिए करते हैं। तो इसे मैं पहले रफ कर देता हूँ क्योंकि जगह ले रहा था दोस्तों। यहाँ पर ध्यान रखना, जो मिट्टी का आयतन होगा किसका, जो भी मिट्टी का आयतन होगा, मिट्टी का आयतन वो बराबर होगा कुएँ का आयतन। कुएँ तो एक, एक किस्म से बेलन ही होता है ना, तो फॉर्मूला पर पता ही है आपको, pi R square H, value रख दीजिए बाईस बटे सात और चार गुना चार गुना सात, ठीक है ना, ये कट गया। तो यहाँ से इसकी मल्टीप्लाई करने पर जो रहेगा देख लेंगे। और इसका आयतन कितना हुआ यहाँ पर पाई, यहाँ पर मिला चार गुना चार। बताइए कोई प्रॉब्लम है तो ठीक है ना, अभी तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे अच्छा ये तो है एक हिसाब से वर्त बना, ठीक, लेकिन उसी के साथ साथ आपको एक बात, एक तो छोटा बना था वर्त, एक बाहर का भी तो वर्त है, उसका क्या इतना होगा पाई आर तो एज it is सात गुना सात, तो क्षेत्रफल ये रहा। यहाँ पर अब हमें चाहिए सारे टोटल, अगर सॉरी इन्हें घटाना होगा हमें, क्या करना होगा हमें घटाना होगा, क्योंकि इनके डिफरेंस के बराबर ही तो रहा आपका। तो ठीक है, एक मिनट रुकिए, तो अगर घटा दोगे तो जाहिर सी बात वो वॉल्यूम बन जाएगा। एक मिनट, ये रहा सात गुना सात माइनस के, और पाई ये कितना चार गुना चार, और ये रहा इंटू हाइट की मल्टीप्लाई कर दो। जब हाइट की मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये वैल्यू बची आपकी, ये वैल्यू कितनी बची है आपकी, यहाँ पे रख दीजिए, कितना था बाईस गुने सोलह, तो ये था उनचास, ये था सोलह, इसमें से थर्टी थ्री बचा है ना, और पाई है साथ में और एच है, ठीक है ना। यहाँ पर बाईस गुने सोलह है, तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तिया तैंतीस, पाई से पाई की तो ज़रूरत है नहीं। तो अब करना क्या है यहाँ पे, अब इससे से काटना होगा आपको, ठीक है ना, तो थोड़ा सा ध्यान से रखें। तो चाहिए तो आप पाई की वैल्यू रख सकते थे, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हुई, तो कोई बात नहीं है। एच बराबर यहाँ पर आपको मिल जाएगा तीन पॉइंट तीन नौ, एक बार फिर भी चेक कर लेना दोस्तों, ठीक है ना, ऐसा मुझे उम्मीद है कि यही मिलेगा। तो मेरे ख्याल से समझ आया होगा। समझ क्या था यहाँ पर था, देखो अगर देख लिया जाए तो आपने किया क्या यहाँ पर, मैं समझाता हूँ एक बार फिर आपको। देखो यहाँ पर है, अगर ये कुआं था, क्या था ये यहाँ पर था, अगर ये कुआं था, देखो एक तो डायमीटर इसका, बट हमें चाहिए बाहर वाले एरिया का। बाहर वाले एरिया का क्या करना होगा आपको, अगर ये था तो हमें जाहिर सी बात है इसका एरिया, अंदर वाला जो एरिया होगा ये घटाना होगा पूरे एरिया से, ठीक है ना। तो हमने यही किया, तो और हाइट की मल्टीप्लाई कर दी बस, आयतन बराबर आयतन रखा।
तो अब है रिक्त बेलन। अब रिक्त बेलन क्या होता है? रिक्त बेलन होता है दोस्तों खोखला बेलन। इसे क्या बोलोगे आप? खोखला बेलन। अब खोखले बेलन के बारे में अगर आपने सुना भी कोई भी, जैसे कि ये तो ठीक नहीं है, आपने कुछ पाइप के बारे में सुना हो, जैसे कुछ पाइप होते हैं ना इस तरीके से। अब ये जो बेलन है ये हमने बनाया, तो ये वाली शेप जो है ये रिक्त बेलन मिला, ठीक है ना। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बना तुम्हारा रिक्त बेलन। <coughs> अब बताइए कोई प्रॉब्लम है तो। ये बना रिक्त बेलन, तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ठीक है ना। तो अब इनका क्षेत्रफल अलग होगा, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर वाला एरिया एक अलग है यहाँ तक का, और यहाँ तक का टोटल एक अलग है। यहाँ पर तो आर वन रहेगा, यहाँ पर रहेगा are to, तो इसलिए दोनों का डिफरेंस आपको लेना होगा। वॉल्यूम के लिए तो आसान रहेगा, इसका वॉल्यूम अगर यानी मतलब आयतन अगर आपको चाहिए तो आयतन में टू है ना, यहाँ पर कितना होगा पाई आर वन का स्क्वायर माइनस are to का स्क्वायर इंटू एच, ठीक है ना, ये रहा। और एक होगा वक्र पृष्ठ, अगर एस ए निकालना है, एस ए थोड़ा सा इंटरेस्टिंग रहेगा, यहाँ घटने की बजाय ऐड होगा दोस्तों, क्योंकि क्यों ऐड होगा मैं बेसिक कॉन्सेप्ट देता हूँ आपको, वो समझना होगा। देखो ऐड होने की वजह उसकी ये है, आपको सपोज करो कि पेंट करने का काम दिया जाता है, क्या करना है, पेंट। पेंट जो होगा पेंट ही आपका ऐसे है, पेंट किसका काम कर रहा है, सरफेस एरिया का, ठीक है ना। पेंट जो काम कर रहा है आपका सरफेस एरिया का। अब वो सरफेस एरिया जो है बना हुआ, तो उस पर अगर आपको बोल दिया जाए, आपने एक लेबर को बोला कि चलिए आपको पेंट करना है, आपने कर दिया बाहर बाहर, तो क्या बोलोगे, अंदर अंदर भी कराना है नहीं। अगर आपने बोल दिया अंदर भी कराना है तो वो क्या कहेगा, आपको पैसे ज़्यादा देने होंगे। तो पैसे वो तो ऐसा तो कह नहीं सकते कि पैसे ज़्यादा नहीं लगेंगे। अगर पैसे ज़्यादा लगने की वजह यह है, आपको कैसे पता लगे कि पैसे ज़्यादा चाहिए, भाई जाहिर सी बात माल भी ज़्यादा लगेगा आपका, ठीक है। जो भी आप इंस्ट्रूमेंट उसमें यूज कर रहे हो, वो इंस्ट्रूमेंट आपके सॉरी जो भी आपने केमिकल वगैरह जो भी जो भी पेंट सपोज करो कि पेंट तो यूज किया ही किया है ना, वो पेंट बाहर भी और अंदर भी दो जगह यूज हुआ तो पैसा ज़्यादा बनता है। तो ये है दोस्तों वक्र पृष्ठ, इसलिए ऐड करा जाता है। दो हिस्सों पर पेंट हुआ तो बाहर का और अंदर का हिस्सा दोनों का जो पेमेंट है वो ज़्यादा जाएगी, इस तरह से रेडियस भी ज़्यादा हुई। एक होता है दोस्तों टी एस ए, क्या होता है एक टी एस ए। तो टी एस ए की अगर बात की जाए तो टी एस ए में भी यहाँ पर फॉर्मूला इंटरेस्टेड रहेंगे, टू पाई यहाँ पर रहेगा R one plus R two और यहाँ पर क्या रहा एच प्लस के आर वन माइनस के are to, H plus के आर वन माइनस के are to. तो ठीक है, तो यहाँ पर ये रहा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो चलिए फिर ठीक है, अब बढ़ते हैं। अच्छा, तो यहाँ पर अब ये पहला है, एक पाइप 125 सेंटीमीटर लंबा है। एक पाइप कैसा है, 125 सेंटीमीटर लंबा है। एक पाइप ए उसकी आंतरिक व बाह्य त्रिज्या 3 सेंटीमीटर व 4 सेंटीमीटर की है, ठीक है ना। तो वक्र पृष्ठ, तो जाहिर सी बात है फॉर्मूला आपको बताया ही था कैसा है पाइप। पाइप कैसा होता है, खोखला, तो ठीक है, खोखला बेलन है, ये रिक्त बेलन है, तो खोखला बेलन है तो आपको एस ए निकालना है। एस ए क्या होगा, two pi R one plus R two and H. तो दो तो एज it is बाईस बटे सात और ये ऐड करने के बाद सात मिला और ये एक सौ पच्चीस काट दिया सात से, तो जाहिर सी बात ये ढाई सौ और दूनी कितना हुआ पाँच सौ, पाँच सौ पचास, एक जीरो दो जीरो पर रह जाएगी ये, ठीक है ना। ये रहा आपका आंसर। एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखना है। एक आठ सेंटीमीटर तथा छः सेंटीमीटर बाह्य और आंतरिक त्रिज्या है, दो सौ सेंटीमीटर लंबे पाइप का संपूर्ण पृष्ठ, तो टी एस से निकालना है दोस्तों। चलिए ये है टी एस ए, तो टी एस ए के लिए क्या फॉर्मूला दिए, फॉर्मूले याद रखने बहुत ज़रूरी है इसके, अदरवाइज दोस्तों क्वेश्चन सोल्व होना भारी ही नहीं, बहुत भारी होगा अगर फॉर्मूले याद ना रहे। तो दो बाईस बटे सात और ये रहा फोर्टीन एंड यहाँ पर टू हंड्रेड सेंटीमीटर एंड ये रहा आपका टू, इस सेट का डिवाइड किया है, ये मिला टू आपको, ठीक है ना। यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए फिर यहाँ पे सारा मल्टीप्लाई करोगे आप, क्या मिला टू सेवन सेवन एक सिक्स, ये रहा। एक बार चेक करते रहना दोस्तों आप, ठीक है ना। ये अच्छा आप सोच रहे हैं सर हम जब आप कर रहे हैं तो आपको क्यों नहीं, मैं चाहता हूँ कि मुझे घमंड ना हो किसी चीज़ का, ठीक है ना, उस पर आप काम करते रहो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर ये रहा कितना है, ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए एक सौ पचहत्तर सेंटीमीटर लंबे पाइप का आयतन ज्ञात कीजिए, आंतरिक और बाह्य त्रिज्या ये है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर चाहिए हमें वॉल्यूम, मतलब आयतन। आयतन क्या रहेगा पाई, तो आर वन माइनस के are to स्क्वायर में होगा और एच, तो ठीक है यहाँ ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, यहाँ पर कितना हो गया फोर्टीन का स्क्वायर माइनस के सेवन का स्क्वायर, और यहाँ पर कितना मिला आपको एच एक सौ पिछहत्तर, ये कितना रहा बाईस बटे सात, यहाँ पे कितना हुआ ट्वेंटी वन, और यहाँ पे कितना मिला आपको सेवन, ठीक है ना, वन सेवन फाइव, सेवन से सेवन कैंसिल, तो मल्टीप्लाई तो आपको बनना ही चाहिए। एक मिनट रुकना, दो, ये कितना हो जाएगा दो सौ तीस, ठीक है, ये बन जाएगी इसकी मल्टीप्लाई ये दोस्तों, ठीक है ना। ये लीजिए एट ज़ीरो एट फाइव ज़ीरो, ये इसकी मल्टीप्लाई रहेगी। तो अब है दोस्तों गोले पर आधारित प्रश्न, किस पर? गोले पर आधारित। जाहिर सी बात है, गोला है तो गोला भी पढ़ना होगा, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा पढ़ते हैं गोले के बारे में भी, तो समझना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि गोले का टॉपिक नया है। तो चलिए सीखते हैं गोले के बारे में, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर गोले के बारे में बताता हूँ। गोला क्या होगा, एक गोला और सर्कल में फ़र्क होगा। ये है दोस्तों सर्कल, बट इसे गोला भी कह सकते हो। गोला कब बोलोगे? जब ये ठोस हो, मतलब कि ये क्या होना चाहिए, सॉलिड होना चाहिए। ये सॉलिड लाइक एज ए गेंद, बट जो आपका स्क्वायर जो सो वो हो गया ना, क्या नाम, मतलब क्या, अगर आपको कागज़ पर बना दिया, आपको एक ड्राइंग बनाकर दी तो वो सर्किल कहलाएगा। अगर आप इसे हाथ में उठा सकते हो तो ये आपका क्या कहलाएगा, सॉलिड है, तो ये गोला कहलाएगा। तो ठीक है, यहाँ पर गोले में तो इसकी कुछ फॉर्मूले याद करने होंगे। अच्छा, गोले को इंग्लिश में बोलते हैं आप स्क्वायर, स्पेयर, ठीक है ना, तो ये याद रखना है। चलिए अब मैं इसके जल्दी से फॉर्मूले के बारे में बता देता हूँ आपको। फॉर्मूले रहेंगे यहाँ पे। पहला फॉर्मूला तो वॉल्यूम ही होगा, यानी आयतन, ठीक है ना, क्या वॉल्यूम होगा, आयतन। तो फॉर्मूला आपका रहेगा चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है ना, चार बटा तीन पाई आर क्यूब. तो ये रहा फॉर्मूला। अच्छा, तो एक होगा इसका टी एस ए, चाहे एस ए बोल दो या टी एस ए बोल दो, मतलब संपूर्ण पृष्ठ, या तो पृष्ठ बोल दो या संपूर्ण पृष्ठ, एक ही होता है गोले का। तो वो होगा फोर पाई आर स्क्वायर. यहाँ तक बताइए अगर कोई प्रॉब्लम है।
तो यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, तो ठीक है ना। तो ये फॉर्मूले आपको नोट करने। चलिए अब अगर कभी-कभी ना गोलीय कोश या खोखला गोला यूज कर लेते हैं। खोखला गोला किस शेप में होगा, देखो इस तरीके का खोखला गोला होगा। और ये रहा आपका, सॉरी ये कैसा बना दिया हमने, ये रहा। अब देखो यहाँ पे हमने ये एक काट दिया, ये एरिया देखिए, तो ये खोखला गोला बना दोस्तों। कैसा बना ये? खोखला गोला। तो अगर ये खोखला गोला बना तो जाहिर सी बात है, ये लीजिए खोखले गोले के बारे में अब आप देख चुके हैं। तो खोखला गोला होगा, इसके संपूर्ण पृष्ठ, तो अगर अर्धगोले की बात करें तो थोड़ा संपूर्ण पृष्ठ ज़्यादा होगा, लेकिन खोखले गोले का आयतन आपका एज it is जैसा आपको दिखाया गया, ठीक है ना। तो जो आप सोच रहे हैं मतलब कि इनकी रेडियस घट जाएगी, ये बात सच है, ठीक है ना। तो इनकी जो रेडियस होगी वो घट जाएगी, तो ठीक है ना। तो ये खोखला गोला आपका बना। तो चलिए फिर करते हैं सोल, इसकी जो वॉल्यूम है वो रख देते हैं। वॉल्यूम आपको याद रखना होगा। ये ऐसे आप गोलीय कोश भी बोलते हैं, क्या बोलते हो, सॉरी आप क्या बोलते हो इसे, गोलीय कोश, गोलीय कोश भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए अगर वॉल्यूम है आप आयतन लगाओगे तो चार बटा तीन रहेगा तो वही, बट यहाँ पर दो रेडियस हुई ना, तो आप इन्हें घटा दोगे, तो ये लीजिए, ठीक है ना। ये अच्छे से आपको फॉर्मूले नोट करते चलने हैं दोस्तों, गोलीय कोश बोलोगे आप इसे, ठीक है। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं वो अपने क्वेश्चन की। यहाँ पर चौदह सेंटीमीटर व्यास के एक गोले का आयतन और पृष्ठ ज्ञात कीजिए। चलिए आर कितनी मिल जाएगी, सेवन, तो वॉल्यूम चार बटा तीन पाई तो एज it is, यहाँ पर रहेगा आपका कितना, seven into seven into seven, तो ठीक है ना। थोड़ा अजीब से रहेगा, अगर काटने की बात एक सेवन तो कट जाएगा, तो कुछ हद तक ऐसा रहेगा, ये ध्यान देख लेना आप, है ना। ये आंसर रहा वॉल्यूम, क्या रहा ये आपका वॉल्यूम। तो कह में दिया है सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर क्यूब रखो आप यहाँ पे। उसके बाद देना है आपको एस ए, एस ए के लिए क्या होता है, मैंने फॉर्मूला बताया भी था एस ए के लिए फोर पाई आर स्क्वायर, तो four as it is twenty two upon seven and seven into seven, तो ये सेवन से सेवन कैंसिल, ये हुआ अट्ठाईस और दो छप्पन, और इसे खोल के लिख दो एक छः, तो ये रहा दो सौ सोलह रहेगा आपका, है ना। तो तो मेरे ख्याल से बात आई समझ में आपको, ठीक है। फिर एक और क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्या कहा, एक खोखले गोले के बाह्य एवं आंतरिक व्यास दिए गए, उनका आयतन ज्ञात करना है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो खोखला है, जाहिर सी बात वॉल्यूम निकालना होगा, और वॉल्यूम में क्या होता है, रेडियस घटा देते हैं, चार बटा तीन पाई, रेडियस अट्ठाईस का स्क्वायर सॉरी क्यूब माइनस के फोर्टीन का क्यूब। यहाँ पर तो थोड़ी सी कैलकुलेशन के लिए मेहनत कुछ तो करनी ही होगी दोस्तों आपको, अदरवाइज मैं वैल्यू रख देता हूँ अगर मेहनत करने में कोई ज़्यादा परेशानी है तो। तो इसका रहेगा अट्ठाईस, इसका तो जानते होगे आप, अट्ठाईस का क्यूब टू सेवन, सॉरी एक बात होती है दोस्तों, डायमीटर थे तो बटे दो रखो, यहाँ भी बटे दो, तो यहाँ पे एक मिनट, ये तो ठीक है, यहाँ पे कितना रहा, ये तो इसका रहा चौदह का क्यूब, और ये कितना रहा, ये सात का क्यूब, तो तीन सौ तैंतालीस है ना। तो इसे सोल्व करने के बाद चार बटा तीन, बाईस बटा सात और गुना ये कितना रहा यहाँ पर बच जाएगा चौबीस जीरो एक। तो अब आप कैंसिल कर सकते हो one zero zero six one upon three, एक बार ट्राई कर लेना दोस्तों, ठीक है ना, सेंटीमीटर क्यूब। तो ये था दूसरे वाला क्वेश्चन, ये भी हमने किया। यहाँ पे है, यहाँ पे क्या कहा गया, एक अर्ध का व्यास किसका है, थोड़ा सा ध्यान देना, एक अर्ध गोले का व्यास, अर्ध गोला होगा यहाँ पे, ठीक है ना, क्या है ये, अर्ध गोले का व्यास, एक अर्ध गोले का व्यास आर कितना है, सात सेंटीमीटर, ठीक है। तो आयतन क्या रहा उसका, आयतन, आयतन रहेगा चार बटा तीन पाई आर क्यूब, पाई की वैल्यू रख दीजिए बाईस बटा सात, सॉरी अर्धगोला है दोस्तों, अर्धगोला है तो दो बटा तीन, तो ठीक है, दो बटा तीन एंड बाईस बटे सात और सात गुना सात गुना सात, ठीक है ना, सात से सात कैंसिल है, बस इसे भी आप डिवाइड कर ही दोगे तो ये आपको मिल जाएगा सात से एक बटा, ठीक है, इतना रहेगा। एक टी एस से निकाल देना, लेकिन टी एस से याद रखना इसका, टी एस से डिफरेंट होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर अर्ध गोले के लिए। अगर दोस्तों कभी आप गोले के लिए लगा दो, अर्ध गोले के लिए, ठीक है ना, तो यहाँ पर थ्री तो एज इट इज बाईस बटे सात रहा और आर था आपका सात गुना सात, तो अब इनकी मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ पर कितना मिल जाएगा फोर सिक्स टू, ठीक है ना। चलिए फिर बढ़िए, एक और दिया गया यहाँ पे, एक स्पेशल केस है, ये क्या कहा गया, दस सेंटीमीटर त्रिज्या के गोले के केंद्र से छः सेंटीमीटर दूरी पर स्वतंत्र द्वारा गोले को काटकर अलग अलग दो टुकड़े बनाए जाते हैं, समतल परिधि की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो ऐस इस केस में करना क्या होता है आपको, अगर रेडियस कभी भी निकालनी होगी दोनों वैल्यू जो भी दी गई उनका वर्क करने के बाद घटा देना बस, ठीक है ना। तो ये रह जाएगा कितना, हंड्रेड माइनस के thirty six and sixty four and ये कितना मिला एट, तो आर इक्वल टू कितना मिला एट। तो बात आई दोस्तों समझ में, मेरे ख्याल से शंकु को शंकु लेकिन आज नहीं पढ़ेंगे हम, ठीक है ना। आज की क्लास सफिशेंट रही हमारे लिए इतनी, क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा फिर, अगर ज़्यादा कंटेंट हुआ तो फिर आपको भी प्रॉब्लम होगी और समय का भी अभाव है दोस्तों। उधर यानी पड़ोस में सत्संग चल रहा है तो ज़्यादा आवाज़ होगी, फिर क्लास ज़्यादा नहीं हो पाएगी, बड़ी मुश्किल से उनसे रिक्वेस्ट करने के बाद ये क्लास हुई। तो एक आवश्यक सूचना दोस्तों, आवश्यक सूचना क्या है, वही आपको करंट अफेयर के बारे में बता रहे हैं। हमारे चैनल पर दोस्तों करंट अफेयर भी पर डे प्रोवाइड करा दी जाती है, एक हिंदी में है और एक होती है आपकी इंग्लिश में करंट अफेयर, ठीक है ना। हिंदी की करंट अफेयर देख ली जाए तो फोर ए एम से स्टार्ट होती है, है ना, और ये होती है फाइव ए एम से। और बेनिफिट सबसे बड़ा क्या हुआ, बेनिफिट ये है कि ये दोस्तों शॉर्ट वीडियो है। क्या है ये, शॉर्ट वीडियो। तो यानी वन मिनट दीजिए आप सिर्फ हमें, ओनली वन मिनट, ठीक है। तो एक मिनट में आपकी करंट अफेयर तैयार है ना, ये मज़ेदार, सिर्फ एक मिनट और आपकी करंट अफेयर आपके हाथ में, अब आप चाहे कुछ भी कर सकते हो। तो दोस्तों आपको कैसी लगी आज की क्लास? और रही दूसरी बात, अगर आप अदर चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं या नहीं करते, फेसबुक यूज करते हो तो जाहिर सी बात प्लीज़ आप चाहे तो इसे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है ना। आप इंस्टाग्राम या फिर टेलीग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, एज your wish. तो ये दोस्तों कैसी रही आज की क्लास, जो भी आपकी शिकायत सुझाव जो भी राय हो आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर किया करें, जो भी आपकी राय हो वो ज़रूर दिया करें, क्योंकि राय से तो होगा क्या दोस्तों, हमें पता लग जाएगा आप क्या चाहते हो और किस तरह का बदलाव होना चाहिए, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से दोस्तों इसी के साथ मैं संजीव तोमर एक बार फिर विदाई लेता हूँ आपसे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए। कब तक दोस्तों? जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना हो। Thanks for watching. यही कोटेशन मैंने स्टार्टिंग में कहा था आपको कि ध्यान से सुनना, तो यही बात आपको अब कही गई, इसलिए मैं ये कहना चाहता था, ठीक है ना। तो ठीक है दोस्तों।